बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के दुलरवा आईएएस अधिकारी sanjeev hans के खिलाफ एक बार फिर से ED का शिकंजा कस गया है और कार्रवाई तेज हो गई है। जी हाँ, बिहार के आईएएस अधिकारी sanjeev hans के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में प्रवर्तन निदेशालय यानी ED की कार्रवाई तेज हो गई है। ED ने शुक्रवार को हंस के चार ठिकानों पर छापेमारी की। उनके Patna स्थित सरकारी आवास पर ED अधिकारियों ने तलाशी ली। इसके अलावा दिल्ली में sanjeev hans से जुड़े लोगों के तीन अलग-अलग ठिकानों पर सुबह के समय छापा मारा गया। बता दें कि ED ने sanjeev hans और उनके करीबियों के ठिकानों पर पिछले महीने भी छापेमारी की थी। उस दौरान जांच एजेंसी को भारी मात्रा में सोना चांदी के जेवरात और कैश बरामद हुआ था। sanjeev hans ऊर्जा विभाग में एक पावर कंपनी के प्रधान सचिव रह चुके हैं। उन पर पद का दुरुपयोग करते हुए काली कमाई करने के आरोप हैं। ED जांच में सामने आया है कि इस काम में आरजेडी के पूर्व विधायक gulabyadav ने भी उनका साथ दिया। उनके खिलाफ भी ED शिकंजा कस रही है। एक महीने के भीतर दूसरी बार छापेमारी होने के बाद sanjeev hans की मुश्किलें बढ़ती नजर आ रही हैं। उन पर अब गिरफ्तारी का खतरा भी मंडराने लगा है। ias sanjeev hans की मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं। Patna से दिल्ली तक मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में तीन ठिकानों पर ED की छापेमारी जारी है। कुछ दिन पहले ही ED ने sanjeev hans के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट के तहत एक नया मामला दर्ज किया था। जांच के दौरान ED को sanjeev hans की पत्नी के अलावा उनके कई रिश्तेदारों के खिलाफ भी सबूत मिले थे। इसी के तहत आज सुबह से कार्रवाई जारी है। इससे पहले वरीय ias sanjeev hans और आरजेडी के पूर्व विधायक gulabyadav के करीबियों के ठिकानों से ED ने 90 लाख कैश और 13 किलो चांदी की सिल्ली जब्त किया था। इनके ठिकानों से कई बेनामी संपत्ति के दस्तावेज और इलेक्ट्रॉनिक साक्ष्य भी मिले थे। ED ने संजीव और गुलाब के करीबियों के दिल्ली, कोलकाता और मुंबई स्थित चार ठिकानों पर बुधवार को सर्च किया था। दो माह पहले ED ने मनी लॉन्ड्रिंग मामले में संजीव और गुलाब के Patna, पुणे, पंजाब, दिल्ली, नोएडा समेत देश के दर्जन भर ठिकानों पर छापेमारी की थी। तो एक बार फिर से sanjeev hans पर शिकंजा कसता हुआ जा रहा है और इसके कई संकेत भी हैं। आप जिस तरीके से sanjeev hans नीतीश के बेहद करीबी माने जाते हैं और sanjeev hans पर ED का शिकंजा कसता हुआ जा रहा है, कार्रवाई तेज हो गई है ED की, तो इसके संकेत मिल रहे हैं। जानने वाले जानकार जो हैं वो कहते हैं कि नीतीश पर दबाव बनाने के लिए मोदी और शाह की टीम जो है ED, वो जो नीतीश के दुलरवा आईएएस अधिकारी हैं sanjeev hans, उन पर शिकंजा कस रही है ताकि नीतीश इधर उधर का ना सोचे। तो आपने देखा भी होगा पिछले कुछ समय से नीतीश चुप हैं, कुछ बोल नहीं रहे। चाहे कोई भी मामला हो, नीतीश ने कभी भी बीजेपी के विरोध में कुछ नहीं बोला है। चुप्पी साधी हुई है नीतीश कुमार ने।
तो इन सबसे भी जोड़ा जा रहा है कि आखिर नीतीश चुप क्यों हैं। तो इससे भी जोड़ा जा रहा है कि sanjeev hans की गर्दन जिस तरीके से ED ने पकड़ रखी है, sanjeev hans के घर से कई दस्तावेज भी मिले हैं, उसमें कहीं ना कहीं नीतीश भी फंस सकते हैं। ये जो है ये चर्चा है Patna से लेकर दिल्ली तक। तो ED की कार्रवाई तेज हो गई है sanjeev hans के खिलाफ। अब देखने वाली बात होगी कि आगे और इसमें क्या होता है, क्या sanjeev hans की गिरफ्तारी भी हो सकती है, ये बड़ा सवाल है। फिलहाल के लिए इतना ही। ताज़ा तरीन खबरों का सिलसिला लगातार जारी है, देखते रहें darsh news.